जय माई की। काफ़ी समय से मन में एक छोटी सी चिंता जन्मी हुई थी। बहुत से साधक लगातार यह जानना चाहते हैं कि माँ बगलामुखी के मूल मंत्र या एकाक्षर बीज मंत्र का सही और शुद्ध उच्चारण क्या है। मेरे मन में यह दुविधा इस वजह से थी क्योंकि साधकों को सार्वजनिक रूप से मंत्रों के उच्चारण नहीं करने चाहिए। यह साधना पद्धति एवं गुरु परंपरा के विरुद्ध माना गया है। और इसी समस्या को लेकर के मैं बार बार ये सोच रहा था कि इसका क्या उपाय होना चाहिए। माई की कृपा से मुझे याद आया कि भगवती का स्वरूप स्त्रियों में समाहित होता है, इसीलिए कहा गया है स्त्रिया समस्ता सकला जगत्सु। भगवती स्त्रियों के रूप में स्वयं मौजूद होती हैं, भगवती स्त्रियों के रूप में स्वयं उपस्थित होती हैं। अतः मेरी इस दुविधा का समाधान मेरी धर्म संगिनी राज अल्पना जी के माध्यम से ही हुआ। उन्होंने साधकों के हितार्थ इस मंत्र पर प्रकाश डालना अपना दायित्व समझा और उसे पूरा भी किया। तो आइए उन्हीं के पास चलते हैं।
जय माई की। भगवती माँ बगलामुखी के एकाक्षर बीज मंत्र का उच्चारण कई तरह से किया जाता है। इसमें अनेकों विद्वानों के अनेकों मत हो सकते हैं। प्रायः इसे दो प्रकार से बोला जाता है, हलीम और हलरीम। इसमें से पहला बीज मंत्र अभिशप्त होने के कारण इसमें बाद में अग्नि का बीज मंत्र जोड़ दिया गया है, जिससे यह श्राप से विमुक्त हो जाता है। इसका शुद्ध उच्चारण होता है हलरीम। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि हकार आकाश तत्व का सूचक है, लकार पृथ्वी तत्व का सूचक है, रकार अग्नि तत्व का सूचक है और ईम रति बीज बिंदु होता है। यही इस एकाक्षर बीज मंत्र की तात्विक व्याख्या होगी और इसका शुद्ध उच्चारण होगा हलरीम। लेकिन यहाँ एक बात गंभीर और अधिक ध्यान देने वाली बात यह है कि विभिन्न गुरु परंपराओं के अनुसार इसका उच्चारण हिलरीम और हिरलीम भी स्वीकार किया गया है। क्यों, यह जानने के लिए पुनः आचार्य जी के पास चलते हैं। जय माई की।
तो यह सब सुनने के बाद मुझे पूरी आशा है कि आप सभी के कुछ संशयों का समाधान तो हुआ ही होगा। अब यह जान लेते हैं कि बगलामुखी माई के इस बीजाक्षर का उच्चारण जो 2-3 तरह से करना बताया गया है, यह क्यों बताया गया है। तो इसके लिए जैसा कि आपने सुना कि माई का यह मंत्र श्रापित है, इसको श्राप लगा हुआ है और इसके श्राप से इसे मुक्त करने के लिए इसमें अग्नि का बीज मंत्र बाद में जोड़ा गया है और उसके जोड़ने से यह श्राप से मुक्त हुआ है। किंतु जहाँ तक इसके उच्चारण का प्रश्न है, यह क्यों 2-3 तरह से बोला जाता है या बताया जाता है, इसके कई रहस्य हैं। सबसे पहले तो जैसा कि आपने अभी सुना कि मंत्र तत्वों से मिलकर के बनते हैं और किस तत्व का समावेश किस जगह किस रूप में करना है, यह एक सुयोग्य सद्गुरु के सानिध्य में ही आपको प्राप्त हो सकता है। इसका ज्ञान आपको तभी हो सकता है जब आप किसी सुयोग्य गुरु के सानिध्य को प्राप्त करें, क्योंकि सुयोग्य सद्गुरु को ही पता होता है कि आपके लिए किस तत्व का समायोजन किस जगह किस तरह से करना है, और जब वह आपको आपके ही अनुरूप उस तत्व का समायोजन करके मंत्र को प्रदान करते हैं तो वही आपके लिए उपयुक्त भी होता है, उपयोगी भी होता है और सिद्धिप्रद भी होता है। उसी से माई की कृपा आपको प्राप्त हो सकती है। जहाँ तक इस बीज मंत्र का प्रश्न है, यह प्रायः 3 तत्वों से मिलकर के बना हुआ है। इसमें पृथ्वी तत्व, आकाश तत्व और अग्नि तत्व। अब इनका समायोजन किस तरह से करना है और कहाँ आपके जीवन में उसका होना जरूरी है, यह आपके सदगुरु के सानिध्य में ही आपको समझाया जा सकता है। इसीलिए सर्वाधिक आवश्यकता इस बात की है कि गुरु सुयोग्य हों, साधक हों और इस विद्या के जानकार हों एवं गुरु परंपरा से, कुल परंपरा से युक्त हों।
अनेकों गुरु परंपराओं में अनेकों प्रकार से जो इस मंत्र के उच्चारण को बताया जाता है, उसका कारण यही है कि उस शिष्य को जिस तत्व की आवश्यकता थी, जहाँ थी, जिस तरह से थी, उसको उसी तरह से उस मंत्र को बताया गया है। तो यह बात समझने की और ध्यान देने की है, तभी आप अपनी भ्रांतियों से मुक्त हो सकते हैं। और इस सिद्धांत को और भी सरलता से समझने के लिए आपको महर्षि वाल्मीकि के दृष्टांत का स्मरण करना चाहिए। महर्षि वाल्मीकि के पूर्व के जीवन के बारे में आप सभी जानते ही हैं। उनका पूर्व का जीवन आध्यात्मिक नहीं था, किंतु गुरु की कृपा उन्हें प्राप्त हुई, उनका सानिध्य उन्हें प्राप्त हुआ और गुरु ने उनके लिए उपयोगी महामंत्र उनको दिया, राम। परंतु यहाँ उन्होंने अपनी व्यवस्था व्यक्त की। उन्होंने कहा कि जिस मंत्र को जपने के लिए आप बोल रहे हो, ऐसा व्यक्तित्व, ऐसा व्यवहार, ऐसी जीवन शैली, ऐसी दिव्य जीवन शैली तो मेरी रही ही नहीं है, इसलिए मैं इसका उच्चारण करना चाहते हुए भी नहीं कर पा रहा हूँ। इस समस्या को सदगुरु ने समझा और फिर उनके ही अनुरूप उनको उल्टा बताया, मरा। यह सुनते ही महर्षि वाल्मीकि प्रसन्न हुए। उन्होंने कहा, इस शब्द से तो मैं चिर परिचित हूँ। बहुत से लोगों को जब मैंने यातनाएं दी तो उनके मुख से यही निकलता था, मरा मरा मरा, और फिर बस वह यही जपने लगे और यही जपते जपते उन्हें कौन सी सिद्धि प्राप्त नहीं हुई, ये आप सभी जानते ही हैं। तो सदगुरु को पता होता है, हमारे गुरु को जनों को पता होता है कि हमें किस तत्व की, किस शब्द की, किस मंत्र की कहाँ आवश्यकता है, और वह हमारे लिए उसी तरह से उस मंत्र को बताते हैं। यही गुरु परंपरा है, यही गुरु का सानिध्य का प्रसाद है। जय माई की।